फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने आप देख सकते हैं, जब हम टेडी बियर बनाते हैं तो उसका आप देख सकते हैं थोड़ा सा फर मेरे पास बचा हुआ है। और इसमें आप देख सकते हैं मैंने इसे इसमें जॉइंट लगाया हुआ है यहाँ से भी, लेकिन सीधे साइड से इसमें पता नहीं लगता क्योंकि इसमें सारे में इतना फर है कि हमारे जॉइंट का बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा। क्योंकि ऐसे जैसे इसमें हमने ये सिलाई डाली हुई है, जॉइंट किया हुआ है, तो हमने क्या करना है, इसमें हल्का सा इस तरह से इसमें फर को ऊपर को सिलाई के ऊपर से इस तरह से कर लेना है, बिल्कुल आराम से फर को बाहर निकाल कर ऐसा लगे कि हमने कोई सिलाई इसमें ऐड नहीं की है। और ये देखिए इस तरह से बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा कि हमारे इसमें सिलाई डाली हुई है। आज हम इससे हेयर रब, rubber band कैसे बनाएंगे, ये देखिए पहले सबसे पहले हमने इसमें क्या करना है, यहाँ से इसमें इस तरह से इसमें यहाँ पर एक इंच की गैप रखना है, एक इंच का यहाँ पर, और पूरे में इसमें सिलाई डाल लेनी है। इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें हमने सिलाई डाल दी है और इसके लिए हमने इलास्टिक भी ले लिया है, जो देखिए इसका हाफ जैसे ये इसका हाफ है, इसका हाफ लिया है हमने। और इसे अब यहाँ से हमने पहले सिलाई किस तरह से देनी, सबसे पहले तो हमने इसमें इस तरह से इसे कि पिन की सहायता से इसे पहले पलटी मारकर कैसे भी इसे सीधा कर लेना है। आप देख सकते हैं हमने इसे सीधा कर लिया और इसमें सुई लगा दी हमने एक साइड से, और धागे से जैसे इस तरह से आपने इसमें पेन की सहायता से भी कैसे भी आपने इस तरह से इसमें डाल लेना है इस इलास्टिक को। इस तरह से इलास्टिक को डाल लेने के बाद, छोटी है इलास्टिक, बड़े आराम से पेन को साइड में करके अब इसे इलास्टिक को हमने इस तरह से इसे पक्का कर लेना है सुई की सहायता से, क्योंकि ये अच्छी वाली गोल वाली इलास्टिक है, इसमें हम सुई से ही इसे फिट करेंगे क्योंकि इसमें हम मशीन से सिलाई नहीं डाल सकते। इस तरह से हमने इसे अच्छे से पक्का कर लेना है। इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें ये देखिए हमने इलास्टिक को सुई से पक्का कर दिया है। और अब हमने क्या करना है, इसमें इस तरह से सीधी साइड को अंदर की तरफ करके ये देखिए उल्टी साइड से इस तरह से हमने सिलाई डालनी है। और यहाँ पर हमने एक इंच का ये गैप रखा हुआ, ये इसलिए रखा हुआ क्योंकि हमने पहले यहाँ से सिलाई डाल लेनी है सीधी इस तरह से, और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल आराम से हमने ये देखिए रेड कलर का मैंने इसमें धागा लगा हुआ ताकि आपको देखिए यहाँ से सिलाई डाल दी। अब हमने इसे इस तरह से अंदर को ये देखिए हमारा बिल्कुल गुम जो है रबड़ बन गया। अब हमारा जहाँ पर हमने एक इंच का ये इसमें इसलिए नहीं दिख रहा है आपको क्योंकि इसमें फर बहुत ज़्यादा। अब जो एक इंच का हमने यहाँ पर जो ये होल रखा था इसके ऊपर से अब हमने इस तरह से, आप चाहे तो इसमें सुई से सिलाई डाल दो, ऐसे मत डालिए इसमें, इससे तुरपाई कर लो तो बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा। और हेयर बैंड आपका ये देखिए रेडी हो गया। तो आप इस तरह से बेकार कट पीस से कुछ भी आपके पास तो उससे आप हेयर बैंड, ये जो आप हेयर रबड़ जो है आप मार्केट में लेंगे तो आपको फोर्टी और फिफ्टी से कम नहीं पड़ेगा। और घर में आपको देखिए कितनी सी इलास्टिक लगी और बना बन गया। आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।